उत्तर प्रदेश में डेंगू से बच्चों की मौत के बाद मध्य प्रदेश का स्वास्थ्य अमला अलर्ट हो चुका है। हालांकि लगातार देखा जा रहा है मध्य प्रदेश में डेंगू और मलेरिया अपने पैर पसारते जा रहा है और इसमें अभी फ़िलहाल में कई मौतें भी हो चुकी है जिसमें डेंगू की पुष्टि हुई है। एक अलग प्रकार का वेरिएंट इसमें बताया गया है डेंगू को लेके, जो काफ़ी घातक है और उसमें बहुत जल्दी जो मरीज़ होता है उसकी मौत भी हो जाती है। अब देखा यह जा रहा है कि मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश के साथ साथ इंदौर की बात करें तो इंदौर में कोरोना संक्रमण के साथ साथ अब डेंगू और मलेरिया का खतरा बढ़ते जा रहा है। उसी को लेकर जिला प्रशासन भी मुस्तैद है, उसी के साथ स्वास्थ्य विभाग भी लगातार कोशिश कर रहा है कि इंदौर के साथ साथ जो पूरा जिला है इंदौर का, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा दवाइयों का छिड़काव किया जाए और जिस प्रकार से बारिश का जो पानी होता है उसके जहाँ जहाँ गड्ढों में पानी भरा हुआ है उन गड्ढों को साफ़ कर कर और वहाँ पर दवाई का छिड़काव किया जाए ताकि इस डेंगू के वेरिएंट से बचा जा सके। क्योंकि देखा ये लगातार अभी फ़िलहाल में देखा ही जा रहा है कि जो डेंगू है वो अलग-अलग वेरिएंट में आता जा रहा है। पहले इस प्रकार के वेरिएंट यहाँ पर ज़्यादा देखे नहीं गए, लेकिन उसी के बाद जब यूपी में बच्चों की मौत हुई उसमें डेंगू के कुछ अलग प्रकार के वेरिएंट की पुष्टि भी हुई थी। लेकिन इंदौर में और इंदौर के आसपास जो ग्रामीण क्षेत्र हैं वहाँ पर जो डेंगू के मरीज़ मिले हैं उनमें फ़िलहाल अभी इस किसी प्रकार के नए वेरिएंट की पुष्टि नहीं हुई है। लेकिन यहाँ पर मौत भी हो चुकी है, इंदौर ज़िले में भी मौत हो चुकी है डे, डेंगू के मरीज़ों की, और उसी के साथ संक्रमित मरीजों की संख्या भी यहाँ पर कोविड के जो मरीज़ हैं उनकी संख्या भी लगातार बढ़ती जा रही है। अभी बात करें पिछले दो दिनों पहले की तो तकरीबन नौ मरीज़ यहाँ पर संक्रमित मिले थे। उसके बाद हमारा आंकड़ा जो था वो जादुई तरीके से ज़ीरो पे आ चुका था। उसी के बाद अब लगातार इंदौर जिला प्रशासन ये कोशिश कर रहा है कि जो संक्रमित मरीज़ हैं उनके साथ साथ जो डेंगू के मरीज़ हैं उनका भी इलाज जल्द से जल्द अच्छी सुविधा के अनुरूप शुरू हो शुरू हो, हो चुके और लगातार ये जिला प्रशासन कोशिश कर रहा है कि डेंगू के मरीज़ों का इलाज भी अच्छी अच्छे स्तर पर हो सके हो सके और उसी के साथ जो कोविड के मरीज़ हैं उनकी भी देखरेख अच्छे से अच्छी हो सके। हालांकि इंदौर जिला कलेक्टर ने कोविड के जो मरीज़ हैं उनको होम आइसोलेशन में नहीं रहने की सलाह दी है। जिला प्रशासन ने अपने सभी अधीनस्थ अधिकारियों को यह सख्त हिदायत दी है कि जितने भी कोविड के मरीज़ हैं उनको घर पर आइसोलेशन में ना रखते हुए जो यहाँ पर कोविड केयर सेंटर बना हुआ है वहाँ आपको उनको भर्ती कराना है, वहीं पर उनका इलाज होगा और उनकी जो कॉन्टैक्ट हिस्ट्री है उसको भी खंगाला जाए ताकि ये संक्रमण ज़्यादा फैल ना पाए और उसको हम जल्द से जल्द फिर से कंट्रोल कर सके। हालांकि डेंगू और मलेरिया के मरीज़ों में काफ़ी समानता है क्योंकि जिस प्रकार से बुखार का दौर यहाँ पर लगातार बढ़ा हुआ है, इंदौर के साथ साथ भोपाल की बात करें तो भोपाल में भी फिलहाल 50% से अधिक ओपीडी यहाँ पर फुल है। बच्चों की सबसे ज़्यादा जो जो छोटे बच्चे हैं उनमें यहाँ पर बुखार देखा जा रहा है, जो वायरल वायरल फीवर है उसको यहाँ पर लगातार देखा जा रहा है। वही वायरल फीवर इंदौर में भी अपने पैर पसारते जा रहा है। इंदौर के अमूमन हर एक घर में एक वायरल फीवर का मरीज़ इस वक्त मौजूद है और लगातार वो कहीं ना कहीं इलाज कराकर अपने आप को और अपने परिवार को बचाने की कोशिश कर रहा है। इंदौर से MP News के लिए धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।